Enrolment casualities, आइए इस वीडियो के जरिए जानेंगे कि Enrolment, मस्टरिंग, अटेस्टेशन और क्लासिफिकेशन क्या है। इसके बारे में हम आपको यहाँ पर पूरी जानकारी देंगे। Enrolment, कोई भी इंडिविजुअल जब आर्मी ज्वाइन करते हैं या जिस दिन वो आर्मी में भर्ती होते हैं उस डेट को Enrolment या इनलिस्टमेंट डेट कहते हैं। Record office army number allot करता है और उसके बाद जो आपका ट्रेनिंग सेंटर होगा वो Enrolment का पार्ट टू ऑर्डर पब्लिश करेगा और इस चीज़ को इंश्योर करेगा कि जो पार्ट टू ऑर्डर उन्होंने पब्लिश किया है उसमें सभी डिटेल जैसे कि date of birth, enrolment, age, army number, नाम सब करेक्टली नोटिफाइड किया गया हो। इसी तरह जब सभी रिक्रूट्स को बेसिक ट्रेनिंग के दौरान एक स्टाइपेंड दिया जाएगा और जब उनकी बेसिक ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगी तो उसके बाद जो उनकी सैलरी बनेगी, जो वेतन बनेगा, उसमें से स्टाइपेंड के अमाउंट को कम करके पेमेंट दिया जाएगा। यानी कि जो भी आपको अपनी ट्रेनिंग के दौरान मिला है उस अमाउंट को माइनस करके आपको सैलरी दी जाएगी, जो आपके रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट के द्वारा, मतलब जिस डेट से आप ज्वाइन हुए थे उस डेट से आपको दी जाएगी। अटेस्टेशन, देखिए Enrolment के समय ही आपके सारे डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो वेरीफाई किए जाते हैं। अटेस्टेशन में ये एक सेरेमनी होती है जिसमें कि रिक्रूट के जितने भी आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो वेरीफाई कर लिए जाते हैं, आपका पुलिस वेरिफिकेशन हो जाता है। ये दोनों प्रोसीजर हो जाने के बाद जो बेसिक ट्रेनिंग आपको दी जा रही है वो भी कंप्लीट हो जाती है। जब ये तीनों चीज़ें हो जाती हैं उसके बाद आपको एक ओथ दिलाई जाती है, उस ओथ को ही कसम परेड कहा जाता है। और जिस डेट पर ये ओथ आपको दिलाई जाती है उस डेट पर जो पार्ट टू ऑर्डर पब्लिश होता है वो अटेस्टेशन का पार्ट टू ऑर्डर पब्लिश होता है, उसी को ही हम अटेस्टेशन कहते हैं। मस्टरिंग में, मस्टरिंग में रिक्रूट को एक ट्रेड दिया जाता है और उस ट्रेड में एक प्रिस्क्राइब्ड क्वालिफिकेशन टेस्ट होता है और इसके अलावा एक आपको प्रिस्क्राइब्ड लेंथ ऑफ सर्विस रहती है उस पर्टिकुलर ट्रेड के लिए। वो दोनों जब आप कंप्लीट कर लेते हैं उसके बाद उस ट्रेड के जो सबसे लोएस्ट क्लास रहेगा वहां पर आपको मस्टर कर दिया जाता है। Classification up class upgrading, initial mustering के दौरान ही आपका जो क्लास है वो डिसाइड हो जाता है कि आप क्लास फोर में रहेंगे या क्लास थ्री दिया जाएगा। इस तरह जो भी आपका रिक्वायर्ड ट्रेड टेस्ट है या फिर आपकी रिक्वायर्ड सर्विस जो भी आपको आगे आने वाले समय में आप क्लास के रूप में दी जाएगी, जब जैसे जैसे आप उसको पास करते जाएंगे वैसे वैसे ही आपका आप क्लास मिलता जाएगा। अगर आप क्लास फोर में मस्टर हुए थे इनिशियल मस्टरिंग के दौरान तो आपको थ्री, टू और वन दिया जाएगा और अगर आपका इनिशियल मस्टरिंग क्लास थ्री में हुआ था तो आप टू और वन के लिए क्वालिफाइड करेंगे। ये जो क्लासिफिकेशन पे है ये सिर्फ एनसीओआर्स को ही दिया जाता है, JCO इसके लिए इंटाइटल नहीं होते हैं।
अब क्लास के रेट्स क्या हैं, आइए देखते हैं। अब क्लास अगर आपका क्लास थ्री है तो रेट है two twenty five rupees per month, class two है तो four fifty rupees per month और अगर अब क्लास वन है तो six seventy five rupees per month दिया जाएगा। Stipend, A recruit undergoing training on or after the first day of January 16 shall draw a stipend of rupees 14,600 per month. यानी कि अगर 1 जनवरी 2016 के बाद आप रिक्रूट होते हैं तो आपकी ट्रेनिंग के दौरान आपको चौदह हज़ार छः सौ रुपये पर मंथ के हिसाब से स्टाइपेंड दिया जाएगा। और आपके सक्सेसफुली अटेस्टेशन और मस्टरिंग होने के बाद आपको आपकी जो पे बनेगी उसमें आपको एक इंक्रीमेंट ऐड होगा, चाहे वो इंक्रीमेंट डेट आपका फर्स्ट जनवरी हो या फर्स्ट जुलाई, जो भी होगा उस वक्त उस हिसाब से जिस लेवल में आप रिक्रूट हुए हैं उसके फर्स्ट सेल में आपको आपकी पे को फिक्स कर दिया जाएगा। और जो आपको एनुअल इंक्रीमेंट मिलेगा तो वो आपको जो मिलेगा वो आपकी डेट ऑफ Enrolment के हिसाब से मिलेगा।